बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते, या फिर देर आए दुरुस्त आए, इन दोनों मुहावरों के बीच में ही बिहार की राजनीति फंसी हुई है। हमारे साथ हैं जेडीयू के वरिष्ठ नेता और वित्त मंत्री विजय चौधरी। विजय जी, जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनाना तय माना जा रहा है। कांग्रेस पार्टी तैयार है और अपने सहयोगी पार्टियों से भी, जैसे तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव, उद्धव ठाकरे, शरद पवार या इन तमाम लेफ्ट या फिर साउथ के सारे लोगों से इनकी लगभग बातचीत हो चुकी है और इसका सिर्फ ऐलान होना बाकी है।
इसकी हम लोगों को तो कोई आधिकारिक सूचना नहीं है, ये सूचना आप बता रहे हैं, लेकिन कल शाम तक की जो बात है, हम लोग अपने नेता के साथ, चूँकि साल का पहला दिन था, हम लोग उनको शुभकामना देने गए थे, उस समय तक कोई ऐसी बात नहीं थी। अगर ऐसा ऐसी बात होती है या ऐसा कोई प्रस्ताव आता है तो पार्टी के वरिष्ठ नेता लोग बैठ के विचार करेंगे और अंतिम निर्णय तो हमारे जो सर्वमान्य नेता हैं नीतीश कुमार जी, अंतिम निर्णय उन्हीं का होगा और उसी को सब हम पार्टी के लोग मानेंगे।
देखिए, आपको लगता है कि सीट शेयरिंग को लेकर जो नीतीश कुमार आवाज़ उठा रहे थे कि सीट शेयरिंग अब तक हो जाना चाहिए, फॉर्मूला निकल जाना चाहिए, कहीं देर तो नहीं हो गई?
इसमें तो बात स्पष्ट है ना, ये तो हर राजनीतिक कार्यकर्ता समझता है, हर पार्टी के लोग समझते हैं कि सीट शेयरिंग जितना जल्दी या जितना पहले हो जाता है उतना अच्छा होता है, क्योंकि सीट शेयरिंग हो जाने से सभी दलों को स्पष्ट हो जाता है कि उनको कौन-कौन से क्षेत्रों में चुनाव लड़ना है, तो फिर उम्मीदवार चयन की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, उम्मीदवार तय हो जाते हैं, तो उम्मीदवार शुरुआती दौर में अपना काम आगे बढ़ा के बढ़त हासिल कर लेते हैं अभियान में। तो ये तो स्थापित मान्यता है कि सीट शेयरिंग का काम जितना पहले हो जाता उतना अच्छा होता। और ये हमारे नेता नीतीश कुमार जी और हम लोगों की पार्टी जनता दल यू का शुरू से यही मानना है। जून में जब से 23 जून को नीतीश कुमार जी की पहल पर, उनकी अगुवाई में यहाँ पर पहली बार जो INDIA Alliance है उसकी बैठक हुई, उसी के बाद से हम लोगों की सोच ये थी। लेकिन जब भी हो जाए, जल्दी हो जाए अच्छा है,
इसका नुकसान हो रहा है।
जल्दी हो जाए तो अच्छा है।
ये एक देखा गया कि राष्ट्रीय परिषद की बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सीधे तौर पे कहा था कि कांग्रेस पार्टी उनके कामों की चर्चा नहीं करती है, सीट शेयरिंग में भी देर हो रही है। आपको लग रहा है कि इस दबाव का भी असर हो रहा है?
देखिए, हम तो यही कहेंगे ना कि चाहे किसी चीज का असर हो या किसी चीज़ के बिना असर के, ये काम अगर जितना पहले हो जाता, जितना पहले होता उतना अच्छा होता, क्योंकि सब मानते हैं, कांग्रेस भी इस बात को मानेगी कि जितना देर होता है उतना अच्छा नहीं होता है।
देर होने से नुकसान होता
देर होने से अच्छा नहीं होता है।
है। एक आखिरी सवाल है, क्या आपको लगता है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को, क्योंकि यही सूत्रधार थे, सभी दलों को एक किया था और यही पहले नेता थे जिन्होंने कहा था कि कांग्रेस पार्टी के बगैर कोई विपक्षी दल नहीं हो सकता है, तो ऐसे में अब उन्हें आपके हिसाब से क्या अगर ऐसी ऐसा प्रस्ताव आता है, अगर से मतलब ऐसा प्रस्ताव है, तो उन्हें स्वीकार कर लेना चाहिए कन्वीनर का?
ये तो जैसा कि हमने कहा कि एक तो ये तो काल्पनिक सवाल है, दूसरे अगर कोई ऐसा प्रस्ताव आता है तो पार्टी के वरिष्ठ नेता लोग बैठ के विमर्श करेंगे और अंतिम फैसला हमारे सर्वमान्य नेता नीतीश कुमार जी का होगा।
नीतीश कुमार वो चेहरा है जो मोदी को सीधे तौर पे चुनौती दे सकते
नीतीश कुमार तो वो चेहरा है जो किसी को चुनौती दे सकते हैं और आज पूरा देश इस बात को मान रहा है कि राजनीति में नीतीश कुमार जैसा विश्वसनीय चेहरा बिरले ही होते हैं।
आपने सुना, चाहे वो कन्वीनर का पद हो या फिर चेहरे का पद हो, पार्टी क्या चाहती है, आपने सीधे तौर पे सुना विजय चौधरी जी को। हमारे सहयोगी शैलेश के साथ प्रकाश कुमार, ABP News, पटना।